नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आरजेडी विधायक Sudhakar Singh लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमलावर रहते हैं। जब से bihar में महागठबंधन की सरकार बनी है तब से लेकर आज तक Sudhakar Singh ने प्रदेश के मुख्यमंत्री की कार्यशैलियों पर और कार्यनीतियों पर कई तरह के सवाल खड़े किए हैं। उनकी सरकार को विफल बताया है और सरकार की किसी भी योजना या किसी भी कदम पर वो विशेष टिप्पणी करते हुए भी नजर आते हैं। और इतना ही नहीं, Sudhakar Singh ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भिखमंगा मुख्यमंत्री से लेकर शिखंडी तक बता दिया था। लेकिन अब Sudhakar Singh की एक नई और बड़ी चाल से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बुरे फंस सकते हैं। जहां लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव को खुश करने की कवायद में Sudhakar Singh जुट गए हैं और अब Sudhakar Singh ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से बड़ी मांग कर दी है और ये बड़ी मांग लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव को लेकर है। अब देखने वाली बात यह होगी कि आरजेडी के चले गए सियासी खेल में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्या सचमुच फंस जाते हैं या वो Sudhakar Singh की चाल को समझ लेंगे। आखिरकार Sudhakar Singh ने क्या बड़ी मांग की है नीतीश कुमार से, क्या वो बात है जिससे वो तेजस्वी और लालू प्रसाद यादव को खुश करने में जुटे हुए हैं, जानते हैं। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ लगातार बयानबाजी करने वाले पूर्व कृषि मंत्री Sudhakar Singh अब RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव को खुश करने में जुट गए हैं। लैंड फॉर जॉब मामले में सीबीआई और ईडी द्वारा लालू परिवार के ठिकानों पर छापेमारी पर Sudhakar Singh ने केंद्र सरकार को घेरा है। उन्होंने नीतीश सरकार से सीबीआई, ईडी जैसे केंद्रीय एजेंसी को रोकने के लिए कानून बनाने की मांग कर दी है। Sudhakar Singh ने कहा है कि वे bihar vidhan sabha में इस मुद्दे पर प्राइवेट बिल लाएंगे। आरजेडी विधायक Sudhakar Singh ने सोमवार को मीडिया से बातचीत में कहा कि केंद्रीय एजेंसियों ने आरजेडी विधायक Sudhakar Singh ने सोमवार को मीडिया से बातचीत में कहा कि केंद्रीय एजेंसियों ने bihar में छापेमारी बढ़ा दी है। जब से bihar में महागठबंधन की सरकार बनी है तब से मोदी सरकार केंद्रीय एजेंसियों के जरिए bihar में राजनीतिक अस्थिरता पैदा करने की कोशिश कर रही है। जब तक एनडीए सरकार थी तब तक ये एजेंसियां नहीं के बराबर काम कर रही थी। केंद्र की सत्ता में बैठे लोग अपने विरोधियों की जांच एजेंसियों को डरा धमका रहे हैं। महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल और झारखंड में भी ऐसा ही हुआ है। Sudhakar Singh ने कहा कि वे एक निजी विधेयक bihar vidhan sabha में पेश करने वाले हैं। इसका मुख्य उद्देश्य है कि केंद्रीय एजेंसियों को bihar में कार्रवाई करने की आम सहमति को वापस लेना होगा।
गौरतलब है कि Sudhakar Singh ने इसी बहाने एक बार फिर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि पिछले साल जब तेलंगाना के सीएम केसीआर bihar आए थे, तब cm nitish kumar ने कहा था कि वे केंद्र एजेंसियों को जांच का अधिकार देने वाली आम सहमति वापस लेंगे, मगर इस बात को 6 महीने बीत जाने के बाद भी उन्होंने ये काम नहीं किया है। उन्होंने कहा कि सीबीआई, ईडी जैसी एजेंसियां इसका फायदा उठाकर अपने अधिकारों का दुरुपयोग कर रही है। सिर्फ बीजेपी की विरोधी पार्टी के नेताओं पर कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि Sudhakar Singh लगातार सीएम नीतीश के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। जदयू ने आरजेडी से कई बार उन पर कार्रवाई का दबाव बनाया। आरजेडी ने पिछले दिनों सुधाकर को कारण बताओ नोटिस भी भेजा। इस नोटिस का जवाब आए 1.5 महीने से ऊपर का वक्त बीत चुका है, मगर पार्टी की ओर से उन पर कोई एक्शन नहीं लिया गया। बता दें कि Sudhakar Singh के नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी पर तेजस्वी यादव भी नाराजगी जाहिर कर चुके हैं, मगर इसके बावजूद सुधाकर थमने का नाम नहीं ले रहे। आरजेडी विधायक Sudhakar Singh है कि उनकी जुबान बंद होने का नाम नहीं ले रही और लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर कई तरह की टिप्पणियां वो करते हुए नजर आते हैं। और अब एक बार फिर से उन्होंने नीतीश कुमार पर बड़ा बयान दे दिया है और उनसे एक बड़ी मांग करते हुए कहा है कि वो एक निजी विधेयक पेश करेंगे bihar vidhan sabha सदन के भीतर और ये विधेयक जुड़ा होगा सीबीआई और ईडी जैसी जांच एजेंसियों की छापेमारी को लेकर, जहां वो ये विधेयक में ये पेश करने की कोशिश करेंगे कि अब इस तरीके से जो खुली छूट दी गई है, जो आम सहमति दी गई है सीबीआई और ईडी को bihar राज्य में छापेमारी करने का, किसी भी वक्त जांच पड़ताल करने का, उस पर रोक लगाया जा सके। और उन्होंने साफ तौर पर कहा है एक बार फिर कि नीतीश कुमार को अगर रोकना होता तो वो 6 महीने पहले ही रोक चुके होते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, अभी तक ऐसा नहीं हुआ है, जिस पर अब वो बड़ा एक्शन लेंगे। ये कोशिश भी मानी जा सकती है Sudhakar Singh की लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव को खुश करने की। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।